नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living channel पे और वीडियो की शुरुआत बिल्कुल इन काली काली घटाओं के साथ। और जैसा कि दो तीन दिन से अभी काफ़ी बरसात चली रही है, तो बताना मुझे कमेंट करके कि आपके यहाँ कैसा मौसम है। तो हमारे यहाँ तो कल भी खूब बारिश हुई और आज भी। तो दोस्तों आज का जो अपना प्लांट है वो सभी का फेवरेट है और बहुत सारे लोगों को दोस्तों उस प्लांट का पता भी नहीं था। तो वीडियोस के जरिए उन्हें इस प्लांट की जानकारी मिली कि इतना सुंदर, इतना रफ एंड टफ प्लांट है, तो हम सभी को वो लगाना ही चाहिए। और दूसरा दोस्तों, उससे आपके घर की खूबसूरती भी बढ़ जाएगी, चाहे आपने गमले में लगा रखा हो और चाहे आपने क्यारी में लगा रखा हो। तो इस वक्त दोस्तों जैसा कि मौसम चल रहा है, आप देख ही रहे हो, तो इस वक्त जो है ये परफेक्ट टाइम चल रहा है इस प्लांट को उगाने का। और ये है दोस्तों मेरे बैकयार्ड में गमले में लगा हुआ गोरी चोरी का प्लांट। और इस पे दोस्तों ऐसा नहीं है कि आपके सिंगल सिंगल ही फूल आएंगे कि कहीं कहीं आगे बर्ड्स बन गई, पूरा ऐसे देखो गुच्छेदार ऐसे बंच बनेगा पूरा फूलों का। और इसको दोस्तों इंग्लिश में Tacoma stans बोलते हैं और वैसे येलो बेल्स बोल देते हैं क्योंकि बेल शेप्ड इसके फ्लावर होते हैं। तो बिल्कुल ये इतना अच्छा मौसम चल रहा है इन सभी plants की कटिंग लगाने का, जो कि दोस्तों यही नहीं evergreen flowering plant है। तो यकीन मानिए इस मौसम में आपकी जो कटिंग्स हैं, जो बिगिनर भी है मेरे बहन भाई, नया नया gardening का शौक है, जिन्हें डर लगता है कि हमने कभी कटिंग लगाई नहीं है या हमारी होगी नहीं, तो बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आपकी कटिंग सक्सेसफुल भी होगी और दूसरा आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा <laughs> और तीसरा इस तरह से सुंदर सुंदर फूल तो फिर खिलेंगे अगर कटिंग चल गई तो। और ये दोस्तों इस प्लांट पे ना फ्लावरिंग भी बहुत जल्दी होती है और आ, मतलब ये कह लो कि सारा साल आपकी फ्लावरिंग ही होती रहेगी। बस बस कुछ टाइम मैं कह रही हूँ कि जो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ी ना, उससे पहले मैंने इसकी प्रूनिंग कर दी थी और फिर उसके बाद आ, मतलब फ्लावरिंग होती चली गई और सर्दियों का बस थोड़ा सा टाइम छोड़ के ये कह लो सारा साल ही फ्लावरिंग होती है। तो बहुत अच्छे प्लांट है दोस्तों और ऐसे प्लांट हमें ज़रूर ग्रो करने चाहिए जिनसे कि आ, मतलब हमारा garden भी हरा भरा रहे और दूसरा बार बार हमें प्लांट भी ना लगाने पड़े। कई लोग दोस्तों बड़ी दिक्कत मानते हैं सीजनल प्लांट लगाने की कि गर्मी सर्दी हमें चेंज ना करना पड़े। तो इन सीरीज़ में मैं वही सारे plants आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ कि आपको एक बार लगाओ और फिर बस ज़्यादा विंटर हो तो हल्की सी प्रूनिंग कर दो, थोड़ा सा दोस्तों रेस्ट हर प्लांट को चाहिए। और वही टाइम होता है आप अपने प्लांट को अच्छे से शेप देते हो। कई बार दोस्तों इतनी हैवी हैवी बंचेस देख के हमारा मन भी नहीं करता कटाई छटाई करने का। होता है ना ऐसा कि भले ही उल्टा सीधा फैल रहा हो लेकिन हमारा मन नहीं करता कि इसकी कटाई छटाई करें। और बैकयार्ड में आपको नॉइस आ रही होगी बादलों के गरजने की, है ना। तो बिल्कुल दोस्तों दो तीन दिन से इतना अच्छा मौसम हो रहा है और कई लोगों को लगता है कि, लेकिन मैं हर चीज़ को दोस्तों बहुत पॉजिटिवली देखती हूँ। मुझे बरसात का मौसम बहुत अच्छा लगता है। और कई लोग कह देते हैं हाँ ये बारिश होगी, सारे में कीचड़ हो जाएगा, ये हो जाएगा, लेकिन <laughs> नहीं, मुझे सिर्फ अपने पौधे दिखाई देते हैं कि मेरे plants के लिए और दोस्तों अंडरग्राउंड वाटर का जो लेवल है उसको बढ़ाने के लिए बरसात का पानी कितना ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमारे पास में एक garden है, तो जब मैं सुबह वॉक करने जाती हूँ, जैसे आज सुबह भी गई मैं, भले ही रात भर सारी बरसात हुई, तो मुझे इतना अच्छा लग रहा था garden को देख के कि मतलब देखो कच्ची जगह है और इसमें अब जो इसका वाटर का लेवल है वो थोड़ा सा इंक्रीज हुआ होगा। तो इन सभी चीज़ों से दोस्तों आपकी पॉजिटिविटी भी बढ़ती है, आप में पेशेंस भी आती है और आप लाइफ के लिए ना बहुत पॉजिटिव हो जाते हो। और छोटे मोटे जो भी छोटे मोटे चैलेंज आते हैं, प्रॉब्लम नहीं कहना चाहिए, प्रॉब्लम वर्ड तो कुछ होता ही नहीं है, खैर जो भी छोटे मोटे चैलेंजेस जो भगवान भेजते हैं हमें और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए, तो उनसे भी आप बहुत जल्दी बाहर आ जाते हो, क्योंकि फिर आप उनको ऐसे देखते हो कि बस ये चैलेंज आया, अरे अरे तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा, बस सॉल्यूशन में लग जाते हो और फटाफट से आपके दिमाग में जैसे ही सॉल्यूशंस आते हैं आप निकल आते हो बाहर। तो <clears throat> कई बार मेरे पास दोस्तों व्हाट्सएप पे लोग पर्सनल भी भेज देते हैं कि पॉजिटिविटी कैसे बढ़ाएं। ऐसे पॉजिटिविटी वर्ड कुछ होता ही नहीं है दोस्तों। जब भी आप लाइफ को एज ए अपॉर्चुनिटी और चैलेंजेस में डिवाइड करके देख लेते हो, या तो चैलेंज आएंगे आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी और क्या होगा, है ना। या तो हम अपने आप को बहुत वेल ड्रेन्ड फील करेंगे, है ना, या उससे कुछ सीखेंगे, या तो हमारे मन की होगी या परमात्मा के मन की होगी, और किसी के मन की तो होनी ही नहीं होगी, है ना। हमारे मन की हो तो बहुत अच्छा, और परमात्मा के मन की हो तो और भी अच्छा। तो बस ये पॉजिटिविटी दोस्तों नेचर के साथ रहने से ही आती है। नेचर आपको बहुत कुछ सिखाती है, बहुत आपकी हेल्प करती है। जब भी आप अपने किसी चैलेंज को नेचर के सामने बताते हो और उसका सॉल्यूशन मांगते हो तो कुछ ही टाइम बाद आपके सामने इतना अच्छा सॉल्यूशन आता है। सबसे जो शॉर्टकट मेथड होगा ना उसका सॉल्यूशन का, वो आपके सामने आ जाता है। तो बहुत सुंदर प्लांट है दोस्तों येलो बेल्स का, और ये नर्सरी पे आपको ये गोरी चोरी के नाम से मिलेगा। और ये थोड़ा सा मैंने <laughs> जो मोटिवेशन वाला थोड़ा सा एक डाला है, तो ये उनके लिए डाला है जो छोटी छोटी बातों से कई बार थोड़ा सा लो फील कर लेते हैं। तो लो फील कभी नहीं करते, और समय कभी एक सा नहीं रहता। आज कोई चैलेंज है तो आप उससे ओवरकम भी कर जाओगे, चैलेंज ही समझो, है ना। बहुत सारी अपॉर्चुनिटी हमारे लाइफ में आती रहती हैं, चैलेंजेस आते रहते हैं, उनको मज़ा लो, अपना एक स्टोरी की तरह देख के लो उसको। और जीवन कभी एक सा नहीं रहता दोस्तों। ये नहीं है कि आप ऐसे सोचोगे तो आपके जीवन में चैलेंजेस नहीं आएंगे, वो तो ज़िंदगी भर आएंगे आएंगे। उनके लिए अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करके रखा करो।
तो दोस्तों कोई कहेगा अरे ये गोरी चोरी के वीडियो में ऐसी ऐसी बातें क्यों, तो चलो दोस्तों प्लांट पे आ जाते हैं, कभी वो लोग नाराज़ ना हो जाएं जिन्होंने सिर्फ इस प्लांट के बारे में ही जानना है। तो दोस्तों एक मैच्योर सी आपने इसकी स्टेम ले लेनी है और फ्लावरिंग इस पे इस टाइम दोस्तों खूब जम के हो रही है, क्योंकि मैं वॉक पे भी जाती हूँ ना तब भी मैं किसी किसी के garden में लगा हुआ देखती हूँ तो इतना सुंदर लगता है उनका घर देखने में इस प्लांट की वजह से। कईयों के तो जैसे ट्री बने हुए हैं और उस पर इस टाइम फ्लावरिंग हो रही है, बंचेज में फ्लावर आ रहे हैं, तो उनके घर का जो सीनिक व्यू है वही बदल जाता है, ये समझ लो आप। और एक घर है दोस्तों जिसके कॉर्नर पे ना एक प्लांट लगा हुआ है, घर तो कोई इतना सुंदर नहीं है वो, लेकिन मतलब इस प्लांट की वजह से वो घर और सभी घरों से जो भी नए नए बने हुए हैं उनसे सबसे अलग लगता है। क्यों? क्योंकि उसमें प्लांट लगा हुआ है और उससे उसकी खूबसूरती मतलब ये कहो कई गुना बढ़ जाती है, मैं डबल ट्रिपल भी नहीं कह सकती। मतलब उस गली में से गुजरते हुए उस पूरे गली की अट्रैक्शन ही वो घर हो जाएगा अगर ये प्लांट लगा हुआ हो। तो बहुत सुंदर प्लांट है दोस्तों, सभी को लगाना चाहिए। इतना हार्डी प्लांट है, इतनी केयर भी नहीं मांगता। एक बार आप लगा के तो देखो, आपको मजा आ जाएगा। जब फूल खिलेंगे ना आप खुद ही इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। और दूसरी दोस्तों मुझे इस प्लांट की इतनी खास बात क्यों लगती है, मैं इस पे क्यों बार बार वीडियो बनाती हूँ, क्योंकि इस पे ना जो पॉलिनेशन वाले हमारे इंसेक्ट हैं वो बहुत मंडराते हैं garden में अपने आप से। तितली, भंवरे और ये छोटी छोटी मधुमक्खियाँ और छोटी छोटी चिड़ियाँ वो भी इसमें घुसी रहती हैं चोंच घुसा के। तो सारे के सारे जो ये पॉलिनेशन वाले इंसेक्ट हैं वो और भी फूलों को खिलने में मदद करते हैं। तो बस दोस्तों उस प्लांट के बारे में यही था। उसको लाओ, लगाओ और कटिंग लगाओ, कटिंग लगा लो और देखते हैं अपना विंटर का garden. तो ये देख लो आप कितने सुंदर सुंदर फूल खिले हुए हैं, है ना, पॉपी के। और ये अपने क्राइसेंथेमम बरसात से कुछ लुढ़क भी गए हैं, लेकिन चलो अभी भी बादल गरज रहे हैं, अभी बरसात आने वाली है। बस उससे पहले मुझे लगा अपना वीडियो बना दूं, क्योंकि फिर मुश्किल हो जाएगी, है ना, अगर कैमरा ही भीग गया तो। तो मैंने बैकग्राउंड की लाइट ऑन करके तब वीडियो बनाई है, नहीं तो बिल्कुल अंधेरा अंधेरा से ही छा रहा था। और फिर मैंने बैक की लाइट ऑन करके तब बनाई है, नहीं तो आपको वीडियो की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं आती। तो ये सूरज की रोशनी है दोस्तों, ये मैंने बैक में ना कैमरा ऑन की, वो लाइट ऑन की है, इसकी टॉर्च ऑन कर रखी है, उससे ये शाइनिंग आ रही है।
तो कुछ प्लांट ऐसे हैं दोस्तों जो कि हमें लगाने चाहिए और फिर दोबारा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। ये तो चलो सीजनल है और चले जाएंगे अब ये, इनके सीड कलेक्ट कर लेना जिसने लगा रखे हों। तो हर बार दोस्तों जब भी ये नए नए मेहमान हमारे garden में आते हैं तो अच्छा तो लगता ही है अपना garden, दूसरा इनसे अटैचमेंट भी हो जाती है, थोड़ा सा दुख भी होता है कि अब ये ख़त्म हो जाएंगे, है ना, होता है ना कि अब ये चले जाएंगे। और इसमें दोस्तों इसका सीड है, तो आपको एक बार अगर आप प्लांट लगा लेते हो फिर दोबारा आपको कोई लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप उससे ही सीड बना सकते हो। जैसे क्रेसेंथेमम है, इसके फूल सूख जाएंगे, लेकिन आपने ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि उसकी सीड को लेने के लिए आप उसको तोड़ ही दो, है ना। प्लांट पे ही आपने पकने देना है, सीड ब्राउन होने देना है। और ऐसे ही दोस्तों नोस्टिशियम के फ्लावर जो हैं वो लोगों को बहुत अच्छे लगते हैं। और एक बार अगर आप इस प्लांट को लगा लेते हो तो यकीन मानिए मुझे नहीं लगता आपको इसके सीड भी कलेक्ट करने पड़ेंगे। अपने आप से ही नेक्स्ट सीजन में ना आपके अपने आप से प्लांट बन जाएंगे, अपने आप से फ्लावरिंग हो जाएगी। तो कई बार तो मेरे ऐसी ऐसी जगह निकले होते हैं, वो सीड शायद गिर गया होगा इधर उधर, तो कहीं कहीं से पौधे निकले हुए हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आज का गोरी चोरी का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। नाम भी कितना प्यारा है ना, गोरी चोरी <laughs> है ना, कितना फंटेस्टिक सा नेम है इसका। तो बस दोस्तों नेचर के साथ रहो, अपने आप को खूब ज़्यादा मतलब ये समझ लो एनर्जेटिक, मैं ये नहीं कह रही पॉजिटिव, एनर्जेटिक। जिस आदमी में एनर्जी होती है ना वो हर चैलेंज को माफ़ कर जाता है, वो झाड़ देता है ऐसे, चल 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 मेरे काम का नहीं है तू चैलेंज, चल निकल, है ना। और उस आदमी के लिए दोस्तों कोई भी मुसीबत आने से पहले ना वो मुसीबत पहले खुद डरती है कि मैं इसके पास जाऊं ना जाऊं, इसने कोई ज़्यादा महत्व देना नहीं है। तो बस इसी तरह के विचार अपने मन में बना के रखें और अच्छे अच्छे काम करें, नेचर के साथ जुड़े रहें। और ये देखिए फ्लावर भी आपको हेलो बोल रहे हैं, है ना। <laughs> तो बस दोस्तों लगाओ गोरी चोरी का पौधा। Thank you very much, take care of you and your plants.